असलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूँ फुरकान और आप देख रहे हैं Easy Steps दोस्तों जब हम AdSense में अपनी identity verify करा लेते हैं तो AdSense हमारा address verify करने के लिए हमें post के जरीए एक pin send करता है ये pin हासिल करने में भी अक्सर हम लोगों को कापी मिश्किल हो जाती है मुझे भी ये pin second attempt में मिली है और वो भी मुझे खुद अपने post office जाकर देनी पड़ी है बारहाल अगर YouTube पे काम करना है तो थोड़ी मेहनत तो करना पड़ेगी तमाम YouTubers से कह रहा हूँ के मेहनत करना पड़ेगी अच्छा ये मेरा pin है इधर मेरा नाम पता और parcel code लिखा है यहां लिखा है remove side edges first तो पहले एक side remove करके देख लेते हैं के अंदर क्या है दोस्तों अंदर कुछ नहीं है और मेरा pin code अंदर इसी page पे print हुआ है तो हम इसकी दूसरी side भी remove कर लेते हैं और ये तीसरी भी करना पड़ेगी ये side भी remove कर लेते हैं दोस्तों ये आप देख सकते हैं के ये जो number लिखा है ये मेरा pin code है जो मुझे अपने adsense में use करना है अपना address verify करने के लिए अग इसको अपने adsense account में use कर लेते हैं तो pin code enter करने के लिए अपने adsense account से login हो जाईए जहां लिखा है verify your belief address यहां नीचे verify पे किलिक करें इसके बाद pin पे किलिक करें अपनी pin इंटर करें और submit पे किलिक करें दोस्तों याद रखें आपके पास pin इंटर करने के 3 attempts हैं ध्यान से इंटर करें अगर गलत code इंटर किये तो आपका adsense blog हो जाएगा जैसा के आप देख सकते हैं के मेरे पास 3 attempts remaining हैं मैं एक बार गलत code इंटर करके देखता हूं अब submit के किलिक करता हूं तो दोस्तों आप देख सकते हैं के message आ गया है के फिल्म गलत है दोबारा कोशिश करें दो attempts बाकी रे गए हैं चलिए अब सही फिल्म दे देते हैं और submit के किलिक कर देते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं के मेरा billing address verify हो गया है अच्छा ये message मुझे अब भी आ रहा है के अभी तक मैंने अपना address verify नहीं किया है तो page refresh करके देख लेते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं के अब वो message नहीं आ रहा और हमने successfully pin filter कर दी है तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो please like करें, share करें और subscribe करें और अपनी राय से हमें आगा करने के लिए comments box में comment जरूर कीजिएगा finally thanks for watching